आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडों खीचो, एक ही प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट विडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें हलो दोस्तों आएए देखते हैं, प्रशन यदि x बराबर a cos 2t और y बराबर b sin square t दिया हुआ है तो दिखाइए कि d2y by dx square बराबर 0 है तो देखी कैसे सरल करेंगे इसको पहले, हमें x बराबर क्या दियावा है? a cos 2t, यानि x जो है, वो हमें t का फलन दिया है और y जो दिया है हमें, वो किसका फलन दिया है? b sin square t, यानि वो भी t का ही फलन दिया है तो हमें पहले यहाँ पर t के सापेक्ष अवकलन करना पड़ेगा अब जब t के सापेक्ष अवकलन करेंगे, तो क्या आएगा? t के सापेक्ष अवकलन से यह हो जाएगा, dx बटे में dt बराबर a तो constant है, वो तो ऐसे ही रहेगा और cos 2t का अवकलन क्या होगा? minus का sin 2t और जो 2t है, उसका अवकलन कितना हो जाएगा? 2 हो जाएगा, ठीक है? यानि कि dx बटे में dt बराबर क्या आएगा? minus का 2a sin 2t ठीक है? यह आपकी हो गई समिकरन 1 उसके बाद अगला क्या दिया है? हमें यहाँ पर y बराबर b sin square t तो जब हम इसका t के साप एक शब कलन करेंगे तो यह क्या हो जाएगा? dy by dt हो जाएगा और यह किसके बराबर होगा? देखे, b तो ही ऐसी sin square t का अवकलन क्या होगा? एक तरह से यह x square मान करके करेंगे तो यह हो जाएगा 2 sin t और sin t का अवकलन क्या होता है? वो होता है, गुड़ा में cos t तो वो आ जाएगा यानि कि dy by dt यह हमारा किसके बराबर आ जाएगा? यह आएगा, b और देखे, 2 sin t cos t यह क्या हो जाएगा? sin 2 t, ठीक है? यह हो गई आपकी समीकरण 2 अब हम dy by dx ग्याद करेंगे और dy by dx ग्याद करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? समीकरण 2 को भाग देना पड़ेगा समीकरण 1 से, ठीक है? तो dy by dx किसके बराबर होगा? dy by dt और बटे में dx बटे में dt के बराबर तो यह कितना हो जाएगा? b sin 2t और बटे में क्या आएगा? बटे में आजाएगा आपका माइनस का 2a sin 2t तो देखे, sin 2t से sin 2t कट जाएगा यानि कि dy by dx किसके बराबर आएगा? माइनस का b बटे में 2a अब क्योंकि हमें तो क्या निकालना है? d2y by dx square तो हम यहाँ पर क्या कर देंगे? पुना अवकलन करेंगे पुना अवकलन से और अब की बार किसके साप एक्ष करेंगे अवकलन? पुना x के साप एक्ष ठीक है? अब की बार x के साप एक्ष अवकलन करेंगे तो यह क्या आजाएगा? यह हमारे पास आएगा D2Y by DX square बराबर देखिए ये जो पूरा है term, ये पूरा पद जो है constant है, एक नियतांक है क्योंकि B भी एक नियतांक है A नियतांक है और 2 थो नियतांक है ही है, तो ये पूरा जो आएगा ये एक नियतांक आएगा और किसी भी नियतांक का अब कलन क्या होता है शून्य होता है ठीक है यही हमें सिद्ध करना था तो इस प्रकार सिद्ध कर देंगे ठीक है